एवरीवन, welcome to Maa Beti Rasoda. आज हम बनाने जा रहे हैं एक विंटर स्पेशल रेसिपी जिसका नाम है मटर के पराठे, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी और बनाने में बहुत इजी होते हैं। बिल्कुल सॉफ्ट और मॉइस्ट हेल्दी मटर के पराठे बनकर तैयार होते हैं, जिसके लिए हमने यहाँ ले ली है फ्रेश मटर। हमने यहाँ दो कप मटर को अच्छे से छील के वॉश करके ले लिया है, पानी सारा सुखा दिया है। अब हम यहाँ पे परात में ले लेंगे दो कप आटा, उसमें हम डाल देंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्ची। आप यहाँ अदरक को भी बारीक काट के डाल सकते हैं। साथ ही में हमने यहाँ मिक्सी में बिल्कुल चर्न करते हुए मटर को पीस के तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं दरदरा पीसेंगे और डाल देंगे हमारे आटे में। आप यहाँ मटर के साथ हरी मिर्ची और धनिया भी पीस सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच सौंफ, एक चौथाई चम्मच जीरा, साथ ही में हम यहाँ साबुत धनिया आधा चम्मच को क्रश करके डालेंगे हथेलियों के बीच से। आप देख सकते हैं इसमें खड़े मसाले पराठों में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। देखिए अब हम इसमें ऐड कर देंगे तीखेपन के लिए एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। साथ ही में एक चौथाई चम्मच अजवाइन को क्रश करके डाल देंगे, जिससे कि हमारे पराठे बहुत ही हेल्दी रहे। एक चम्मच कसूरी मेथी, इसको भी हम क्रश करके डाल देंगे। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच तेल। सभी चीज़ों को दोबारा हम मिक्स कर लेंगे और एक सख्त आटा लगाकर तैयार करेंगे। मटर के पराठे सख्त डो के बहुत टेस्टी और सॉफ्ट बनके तैयार होते हैं। देखिए हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हमारा आटा लगाकर तैयार कर लेंगे। अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हो तो Maa Beti Rasoda को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब हम को अच्छी तरह से मल्हार लेंगे और दो चम्मच तेल डालकर अच्छी तरह से आटे को तेल में कोट करके हम आधा घंटा के लिए रख देंगे ताकि सारी चीज़ें अच्छी तरह से एक साथ मर्ज हो सके। देखिए हम आटे को अच्छी तरह से तेल से ग्रीस कर देंगे, मल्हार लगा लेंगे। अब हम इसको रख देंगे आधे घंटे के लिए रेस्ट पे। आधा घंटा के बाद हम आटे को अच्छी तरह से मलार लेंगे फिर से। जितना आटे को आप मलारेंगे उतने ही टेस्टी हमारे पराठे बनकर तैयार होंगे। पराठों का आटा हमेशा मल्हारा जाता है। अब हम इसके बॉल्स बना के तैयार करेंगे। जितना बड़ा पराठा आपको बनाना हो उतना बड़ा आप इसका बॉल बना सकते हैं। देखिए हम नॉर्मल साइज़ के पराठे बनाएंगे तो हम इसके नॉर्मल साइज़ के बॉल्स तोड़ के रेडी कर रहे हैं। बॉल्स को हम अच्छी तरह से गोल कर लेंगे। देखिए इस तरह से सभी बॉल्स को हम इसी तरह बनाकर तैयार कर लेंगे। सभी बॉल्स बनाने के बाद हम लेंगे एक चकला बेलन, उस पर आटे को सूखा आटा लगाकर अच्छी तरह से बेलेंगे। आप देख सकते हैं पराठा आप छोटा बड़ा किसी भी साइज़ का बेल सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड है। देखिए कितनी अच्छी तरह से हमारा पराठा बहुत ही इजी बनकर तैयार होने वाला है। गैस पे रखेंगे एक तवा। तवे को अच्छी तरह गर्म होने के बाद हम डाल देंगे हमारा मटर का टेस्टी टेस्टी पराठा। दूसरा पराठा हम बेल लेंगे।
बहुत ही इजी है मटर के पराठे बनाना। हम आगे आने वाले वीडियो में मूली के पराठे, मेथी के थेपले, बहुत सारे वैरायटी पराठों की हम डालने वाले हैं। पराठे को हमने पलट दिया है और दो मिनट के बाद हम इस पर घी लगाकर पराठे को सेक लेंगे। आप तेल, घी, बटर किसी भी चीज़ में पराठे को सेक कर तैयार कर सकते हैं। गैस की फ्लेम हम इस टाइम मीडियम रखेंगे और पराठे को पलटते हुए देखिए इस तरह से हम सेक लेंगे। बहुत ही टेस्टी पराठा है, यकीन मानिए एक बार आप बना के खाएंगे तो बार बार बनाएंगे। बहुत ही टेस्टी पराठे हैं। हमने इसके साथ टमाटर की लौंजी बनाई है। आप सॉस, हरी चटनी किसी भी चीज़ के साथ इस पराठे को खाकर एंजॉय कर सकते हैं। हम सभी पराठों को देखिए इसी तरह से सेक लेंगे, बना लेंगे। आपको हमारे चैनल पे बने रहने के लिए एक छोटा सा काम करना है, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें। बहुत ही इजी है, सब्सक्रिप्शन फ्री है। देखिए पराठा हमारा बातों ही बातों में सिक करके तैयार है। इसको भी हम निकाल लेते हैं हमारी सर्विंग प्लेट में। बहुत ही टेस्टी पराठे बनते हैं और सर्दियों में पराठे खाने का मज़ा ही अलग होता है और गांव की ठंड में तो भाई बहुत ही ज़ोरदार लगते हैं हमारे ये पराठे। देखिए हमारे पराठे बनकर तैयार हैं। हमने इसको खींचिया जो राजस्थान में बोला जाता है उनके साथ सर्व किए हैं।
सकते हैं आप कितना सॉफ्ट हमारा मटर का पराठा बनकर तैयार हुआ है। आप भी अपने घर में ये रेसिपी ज़रूर बनाएं और अपने कमेंट्स करके हमें बताइएगा ज़रूर आपके घर में मटर के पराठे किस किस को पसंद आए और आप किस तरह से मटर के पराठे बनाते हैं। प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। Thanks for watching.